Hey guys, welcome to a new video on the channel. मैं हूं आप सभी का भाई Naveen Dagar और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। तो गाइस आज आप देख ही सकते हो हमारे पास recently updated 2023 model the legendary naked sports motorcycle Bajaj Pulsar NS 200 खड़ी हुई है। और इसकी जो दीवानगी है ना उसको तो हमें किसी को बताने की जरूरत ही नहीं है कितनी लव्ड ये मोटरसाइकिल है। तो इसके चाहने वालों के लिए ना कंपनी ने अभी रिसेंटली इसके अंदर बहुत ही मेजर अपडेट्स रोल आउट कर दिए हैं। तो गाइज आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं क्या वो सारे नए अपडेट्स हैं जो कंपनी ने अभी इसके अंदर रोल आउट किए हैं। उसके बाद बात करेंगे क्या Price हाइक आपको देखने को मिल सकती है अभी, क्योंकि अभी इसकी जो रिसेंटली अपडेटेड Price है ना वो दिल्ली के अंदर आई नहीं है। बाकी अदर स्टेट्स के हिसाब से मैं आपको वो Price डिटेल्स भी आज वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो गाइज आज हम Karol Bagh के अंदर हैं और बारिश भी शुरू हो गई है, तो भाई जल्दी से बात कर लेते हैं क्या वो सारे फीचर्स एंड अपडेट्स हैं। तो चलिए भाई आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस सामने जो चीज़ खड़ी हुई है ना उसे इंट्रोड्यूस करवाने का मतलब कोई मतलब ही नहीं बनता है, कोई तुक ही नहीं बनता है। आपको अगर ये बाइक के बारे में पता है तो भाई मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी फेमस ये बाइक है। जो परफॉर्मेंस, जो राइडिंग की फील आपको ये वाली बाइक चर्न आउट करके देती है ना वो कोई नहीं दे पाएगा सेगमेंट के अंदर। तो भाई कंपनी ने ना रिसेंटली इसके अंदर अपडेट्स देकर बहुत ही तगड़ा काम किया है। तो जल्दी से बात कर लेते हैं क्या वो सारे अपडेट्स हैं। तो भाई फ्रंट में कोई अपडेट नहीं है, फ्रंट में वही सेम आपको हेलोजन वाली लाइट मिल जाती है, हेलोजन वाले आपको इसके अंदर ये डीआरएल्स मिल जाते हैं, हेलोजन वाले इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। तो भाई यहाँ पे ज़रूर से थोड़ा सा काम कंपनी को कर देना चाहिए था। एलईडी सेटअप हमें दे देते P150 या N160 की तरह, प्रोजेक्टर वाला हेडलैम्प दे देते तो काफ़ी प्रीमियम और ये लगने लग जाती है। लेकिन अभी भी आप लुक्स में देख सकते हो कोई कमी है ही नहीं। उसके बाद भाई फ्रंट में आओगे तो ये रहा इसका सबसे पहला मेजर अपडेट। मतलब सबसे पहला तो भाई ऑब्वियसली कलर है इसका अपडेट, मतलब कलर देख सकते हो भाई यहाँ पे आ, थोड़ा सा ग्लॉसी और मैट, मैटी तो नहीं है, मैट कलर तो नहीं है, ग्लॉसी ही है। ब्लैक एंड रेड कलर का, मतलब रेड कलर के स्टोक्स देखने को मिल जाएंगे। ब्लैक ओवरऑल ये कलर की थीम रखी गई है। पाउडर ग्रे कलर के आपको इसके अंदर ये अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। बहुत ही प्रीमियम लग रहे हैं, बहुत ही क्वालिटी में ना, मतलब एक ऐसा लग रहा है इस कलर से जैसे बहुत ही तगड़ी जंप हमें देखने को मिली है। मतलब पुरानी एनएस के मुकाबले ना अब ये वाली एनएस बहुत ही शानदार लग रही है इस कलर के अंदर। उसके बाद भाई क्रोम, मतलब ब्लैक क्रोम टाइप का यहाँ पे आपको 200 सीसी का ये वाला ब्रांडिंग मिल जाता है। तो भाई ये काफ़ी सही ग्राफिक्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। उसके बाद फ्रंट में आओगे ना तो फ्रंट में कुछ इस तरीके के आपको यूएसडी फोक्स दे दी गए हैं। ये इसका दूसरा सबसे मेजर अपडेट है, फर्स्ट बीइंग द कलर. तो दूसरा मेजर अपडेट देख लो भाई, यूएसडी सस्पेंशन आ गए हैं। तो यूएसडी का एक बेनिफिट बता देता हूँ, जैसे आपका नॉर्मल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन होता है ना वो यहाँ पे खत्म हो जाता है, आपका जो हार्ड वाला अलॉय वाला पार्ट होता है। उसके बाद ऊपर आपको ना इसके अंदर ये स्टील वाली वो एल्यूमिनियम वाली रॉड्स देखने को मिलती हैं। तो यूएसडीज वहाँ पे आपके लिए लाइफ सेविंग फीचर हो जाता है, क्योंकि वो ऊपर से ना टूटने की बजाय नीचे से टूटेंगे अगर क्रैश में, तो आपके पेट वगैरह में चुभने का, आपके ऑर्गन डैमेज का यहाँ पे पूरा सीन ही खत्म हो जाता है। तो भाई यूएसडीज को आप लाइफ सेविंग फीचर कह सकते हो एबीएस जितना ही। यहाँ पे एबीएस डुअल चैनल की ब्रांडिंग आप देख ही चुके होंगे। तो भाई ये रहा इसका तीसरा मेजर अपडेट। अब इसके अंदर आपको फ्रंट में भी एबीएस मिलेगा और पीछे भी एबीएस मिलेगा। पहले सिंगल चैनल एबीएस आता था इसके अंदर, लेकिन अभी डुअल चैनल कंपनी ने दे दिया। तो भाई ये भी काफ़ी सेफ फीचर है। तो फ्रंट ब्रेकिंग की बात कर लेते हैं। फ्रंट में आपको ये थ्री हंड्रेड एम एम की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है, टू पिस्टन जिरमेका का कैलिपर देखने को मिल जाता है। पहले शायद इसके अंदर बाइबरी का कैलिपर देखने को मिल जाता था, लेकिन भाई ब्रेकिंग अभी भी काफ़ी अच्छी इसके अंदर आपको मिलने वाली है। उसके बाद भाई फ्रंट टायर का सेक्शन बता देता हूँ। जो इसका फ्रंट टायर का सेक्शन है वो है हंड्रेड बाई एट्टी का, सत्रह इंच का आपको ये वाला अलॉय व्हील देखने को मिल जाता है। डिजाइन सेम है, लेकिन भाई अब जो प्रीमियमनेस आ गई है ना ये मैट कलर के साथ, ये जो ग्रे कलर आपको दिया गया है, तो काफ़ी प्रीमियम अभी लगने लग गई है पहले से। उसके बाद थोड़ा सा पीछे आओगे ना तो भाई यहाँ पे ये आपको लिक्विड कूलिंग के लिए रेडिएटर देखने को मिल जाता है। ये है भाई इसका मेन अट्रैक्शन, ये है इसका इंजन। ये वाला जो इंजन है ना, एक केटीएम सोर्स इंजन है। तो ड्यूक 200 में भी आपको सेम इंजन देखने को मिलता है, बस इसमें ना थोड़ा सा फर्क ये है कि बजाज ने ना इस इंजन को लेकर DTSI technology में कन्वर्ट कर दिया है। उसकी वजह से ना मतलब पावर में तो कोई मेजर डिफरेंस आया नहीं है, लेकिन इंजन की जो स्मूथनेस है ना ओवरऑल वो काफ़ी अच्छी हो गई है इस ट्रिपल स्पार्क प्लग सेटअप की वजह से। तो एक बार ना इसके सारे स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ। ये वाला जो इंजन है ये liquid cooled triple spark plug four valve F I D T S I engine है। तीन स्पार्क प्लग आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। उसके बाद भाई हम तो इसे चला चुके हैं, लेकिन राइड रिव्यू डाल नहीं सकते अभी, क्योंकि अभी कंपनी ने इसे लॉन्च किया नहीं है। तो भाई राइडिंग के फील के हिसाब से बता देता हूँ, राइडिंग की फील काफ़ी मस्त है, काफ़ी अच्छा टॉर्की और बहुत ही पावरफुल इंजन है ये। उसके बाद भाई आगे की अगर वो बताऊँ तो ये 199.5 सीसी का है। मैक्स पावर आपको 24.5 पीएस की देखने को मिलेगी। उसके बाद जो मैक्स टॉर्क है वो आपको 18.74 न्यूटन मीटर्स का देखने को मिलेगा। तो भाई बहुत ही पंची, बहुत ही पावरफुल इंजन आपको कंपनी ने इसके अंदर ऑफर किया है। टैंक जो है वो प्लास्टिक कवर्ड रखा गया है। बारह लीटर की टैंक कैपेसिटी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी और 45 टू 50 का, मतलब 40 टू 45 का आप कह सकते हो कि भाई मोटा मोटा ये बाइक आपको माइलेज निकाल कर दे देगी। पीछे आओगे तो यहाँ पे आपको रेड कलर का ये नाइट्रोक्स मोनोशॉक देखने को मिल जाता है। और भाई हम चला चुके हैं तो बता देता हूँ भाई काफ़ी अच्छा ये ओवरऑल परफॉर्म किया है इस वाले सस्पेंशन ने। सस्पेंशन काफ़ी कंफर्टेबल, बहुत ही स्टेबल है। उसके बाद पीछे भी आपको एमआरएफ का टायर देखने को मिल जाता है, जिसकी प्रोफाइल है वन थर्टी बाई सेवेंटी की और सत्रह इंच का अलॉय व्हील है ही, रेडियल टायर है और ग्रिप आप चेकआउट कर सकते हो भाई कितनी तगड़ी ग्रिप है। उसके बाद पीछे भी आपको जिरिमेके का ये कैलिपर देखने को मिल जाएगा, ये वाला जो आप देख सकते हो भाई सिंगल पिस्टन है भाई। उसके बाद यहाँ पे ये 230 थर्टी एम की डिस्क ब्रेक है विद एबीएस है, नया फीचर इसका एबीएस ही है जो आपको पीछे देखने को मिल जाता है। तो भाई ये काफ़ी सही फीचर इसके अंदर दे दिया गया है। उसके बाद भाई यहाँ पे आओगे तो आपको यही हेलोजन वाले इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं, कुछ इस तरीके की इसके अंदर ये एलईडी वाली टेल लैंप देखने को मिल जाती है। ये टेल टाइडी टाइप का सेटअप इसमें पहले से ही आता है, तो भाई ये भी काफ़ी सही चीज़ इसके अंदर दी हुई है कंपनी ने। तो लेफ्ट साइड पे वहाँ पे आपका साड़ी गार्ड देखने को मिल जाएगा, आपको इस तरीके की चेन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपकी चाबी लगा के आप ये वाली सीट खोल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपका ये वाला शिफ्टिंग लीवर है। यहाँ पे जो बेस्ट चीज़ है ना, इसके अंदर भी आपको सिक्स स्पीड का ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। तो आप छः गियर लगाओगे इसके अंदर, वन डाउन फाइव अप। उसके बाद यहाँ पे साइड स्टैंड में आपको side stand cut off sensor भी मिल जाता है। गियर लगाते ही आपकी बाइक बंद हो जाएगी अगर स्टैंड लगा हुआ है। तो गाइज अभी ना ऊपर आ जाते हैं, तो ऊपर कुछ इस तरीके का आपको इसके अंदर हैंडल देखने को मिलेगा। ये क्लिप ऑन हैंडल बार है, लेकिन भाई क्वालिटी ना मतलब थोड़ी सी सही कर सकते थे इस चीज़ की, ये वाला जो मटेरियल यूज़ किया गया है, क्योंकि ऐसा करने पे ना देखो थोड़ा सा मुड़ता है भाई ये। लेकिन ओवरऑल भाई मतलब सही लग रहा है, रबर वगैरह की क्वालिटी काफ़ी सही है, स्विचेस की क्वालिटी भी काफ़ी क्लिकी है, लेकिन थोड़ा सा इंप्रूवमेंट का स्कोप यहाँ पे था। उसके बाद भाई यहाँ पे क्लच काफ़ी लाइट है, बहुत ही मतलब बहुत लाइट क्लच है भाई, कोई परेशानी आपको ट्रैफिक वगैरह में होने नहीं वाली है। उसके बाद भाई यहाँ पे ये आपके हाई बीम लो बीम के बटन है, यहाँ पे आपका पास स्विच है, इंडिकेटर्स है, आपका हॉर्न है, यहाँ पे आपका ये वाला किल स्विच है और यहाँ पे आपका इलेक्ट्रिक पावर स्टार्ट है। उसके बाद अब ना एक बार इसके मेजर अट्रैक्शन पे आ जाते हैं जो आ, किसी भी बाइक का होता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो इसके अंदर भी ना एक बहुत ही मेजर अपडेट कंपनी ने दे दिया है। तो सबसे पहले इस तरफ तो आपकी सारी वार्निंग लाइट्स आ जाती हैं, high beam low beam indicator वगैरह सारी चीज़ें आपकी लाइट्स यहाँ पे जलती हैं। यहाँ पे आपका ये एनालॉग वाला टैकोमीटर देखने को मिल जाता है आपको, बारह हज़ार आरपीएम तक इसकी मैक्स रेविंग है। उसके बाद यहाँ पे आपका ये वाला आपका डिजिटल फ्यूल गेज है। उसके बाद भाई अभी तक तो समझ ही गए होगे मेजर अपडेट इसके अंदर क्या आया है डिस्प्ले के अंदर। तो भाई पहले तो हमें लगा कि पूरी डिस्प्ले चेंज कर देंगे इसको, आ, लेकिन पूरी डिस्प्ले चेंज नहीं करी गई है। इसके अंदर आपको यहाँ पे गियर पोजीशन इंडिकेटर दे दिया गया है, जैसा कि मैंने आपको पुरानी वीडियोस में बताया, जो अपडेट बहुत ही ज़्यादा पॉसिबल था। तो गियर पोजीशन इंडिकेटर आ गया, देखो भाई। उसके बाद यहाँ पे आपकी side stand cut off sensor की वार्निंग आ रही है, यहाँ पे टाइम बता रही है बाइक, यहाँ पे आपकी डिजिटल स्पीड है, यहाँ पे डिस्टेंस टू एम्प्टी लिखा रहा है। तो भाई ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे आपकी आरपीएम की लाइट, लिमिटर वाली लाइट देखने को मिल जाती है। तो भाई ये सारे फीचर्स आपको इसके डिस्प्ले के अंदर देखने को मिलेंगे।
सो गाइज अब सुन लेते हैं ns 200 का एग्जॉस्ट नोट।
तो गाइज़ ये थे सारे फीचर्स इसी Bajaj Pulsar NS 200 के। उसके बाद ना अब मैं आपको एक बार इसका Price बता देता हूँ। अब इतने सारे जो अपडेट्स इसके अंदर दिए गए हैं तो पाँच से दस हज़ार रुपये का इसके अंदर आप मान सकते हैं कि Price हाइक आपको देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास इसका Price आपको देखने को मिल सकता है दिल्ली के अंदर। उसके बाद ये बाइक ट्वेंटी थ्री मार्च को लॉन्च हो जाएगी दिल्ली के अंदर, आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो। और भाई जो पुरानी एनएस है ना, जो आ, बिना अपडेट्स के साथ है, उस पर भी ना हैवी डिस्काउंट्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और जिसको अपडेट से कोई फर्क नहीं पड़ता है, जिसको एक फील चाहिए बाइकिंग की ns 200 वाली, जो काफ़ी टाइम से ns 200 पे अपनी नज़रें बनाए बैठा है, तो भाई this is the best time for you, क्योंकि पुरानी वाली हो सकता है काफ़ी अच्छे डिस्काउंट्स पे आपको अवेलेबल हो जाए। तो भाई आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद भाई आज हम Karol Bagh Bagga Link पे हैं, तो यहाँ पे बाइक का स्टॉक आ चुका है, तेईस तारीख को आप अपनी बाइक लेकर जा सकते हो। तो गाइज मुझे तो बहुत ही वर्थ लगे ये वाले फीचर्स जो इसके अंदर दे दिए गए हैं, काफ़ी लाइफ सेविंग फीचर्स इसके अंदर अब आपको देखने को मिल जाते हैं। और one of the safest bike अब ये भी हो चुकी है ns 200। बाकी आपके क्या सजेशन है, आपको ये बाइक कैसी लगती है या अपडेट्स के बारे में आपका क्या कहना है, मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को ज़रूर से लाइक करना, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक ऐसी बहुत ही दमदार वीडियो के साथ, ऐसी बहुत दमदार बाइक के साथ। तब तक के लिए stay tuned, keep watching and I will see you guys in the next one.